हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Home Art में। तो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं doormat, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो इस तरीके के doormat मैंने पहले भी आपको बताए हैं, बट सबका डिज़ाइन और सबका banane ka tarika मैंने आपको अलग बताया है। आज जो तरीका बता रही हूँ वो सबसे अलग है। सबसे पहले हमें क्या करना है, जो भी हमारे पास में पुराने कपड़े पड़े हैं, जैसे शर्ट वगैरह, कमीज़ वगैरह जो भी अवेलेबल पड़े हैं, तो उनको हमें कटिंग करना है। और कटिंग करने के बाद में हमें इस तरीके से छोटे-छोटे हमें पीसेस तैयार करने हैं, चार इंच लंबाई और चार इंच चौड़ाई के अंदर। और अगर आप नए कपड़ों से बनाना चाहते हो तो आप नए कपड़े से भी इसको बना सकते हो दोस्तों। तो इस तरीके से मेरे पास में छोटे-छोटे कपड़े के कुछ एक पीसेस पड़े थे नए, और कुछ एक मैंने यहाँ पे शर्टे के जो शर्ट होती है पुरानी वो मैंने लिए हैं और उन सबको मैंने कटिंग कर लिया है। चार इंच लंबाई और चार इंच चौड़ाई के अंदर ये पीसेस मैंने तैयार कर लिए हैं और फिर मैंने सिलाई कर कर इनको हमने सी लिया है। यहाँ से हमें फोल्ड करना है अंगूठे की सहायता से, इस तरीके से दोनों अंगूठों को लेते हुए हमें बंटना है। फिर यहाँ से हमें इस तरीके से कवर करते हुए यहाँ पे हमें लगानी है सिलाई। फिर से देखो कैसे बंटना है, आपको दिखाती हूँ। यहाँ से पकड़ेंगे हम और इस तरीके से बंटेंगे और फिर हम सिलाई लगाएंगे। ऐसे हमें सभी पीसेस को करने हैं कंप्लीट। तो यहाँ पे मैंने दोस्तों काफ़ी जो पीसेस हैं वो मैंने तैयार कर लिए हैं अपने doormat के लिए। उसके बाद में हमें क्या करना है, एक यूरिया का थैला लेना है, उसको हमें सर्कल में कट करना है। अगर आपके पास में राइस बैग है तो वो भी ले सकते हो। अगर आपके पास में जीन्स, जो मोटी जीन्स होती है वो आपके पास में अवेलेबल है तो आप उसकी कटिंग करके सर्कल के अंदर आप इस तरीके से जॉइंट करके और पीसीज आप तैयार कर सकते हो। बट मेरे पास में ना तो राइस बैग अवेलेबल है और ना ही जीन्स अवेलेबल है, तो मेरे पास में यूरिया का जो थैला होता है वो अवेलेबल है, तो उसको मैंने सर्कल में कट कर लिया है। और कटिंग करने के बाद में जो मैंने बंट लगाते हुए, फोल्डिंग करते हुए पीसेस जो तैयार किए थे उनको लेते हुए ऐसे हमें सर्कल में इसके अंदर ऊपर रखते जाना है एक एक पीस को, और ऐसे हमें साथ साथ में सिलाई करते जाना है इस तरीके से। देखो इसका जो फर्स्ट राउंड है ऐसे ही हमें सिलते सिलते इसको हमें दोस्तों कंप्लीट करना है। बट इस तरीके का डिज़ाइन तो मैंने आपको जो बंटने का तरीका है वो तो मैंने आपको पहले ही बताया है, काफ़ी मैंने वीडियो डाले हैं, सभी दोस्तों को बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं, सभी फ्रेंड्स लोग बोलते हैं बहुत अच्छे हैं और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो इस तरीके से मैंने इसका जो फर्स्ट राउंड है वो कंप्लीट कर लिया है दोस्तों। अब हमें लेना है सेकंड राउंड। सेकंड राउंड यहाँ पे लेना है, पीसेस को रखेंगे जो हमने पहले सिलाई लगाई है उस सिलाई को कवर करते हुए नीचे हमें पीसेस को रखते हुए जॉइंट करना है। और ये सिलाई हमें ऐसे लगानी है जैसे हमने पहला जो पीस सिलाई करके रखा है वो पीस भी हमारा इस सिलाई में कवर होना चाहिए, उखड़ा हुआ नहीं दिखना चाहिए, जिससे हमारी doormat की फिनिशिंग है वो बहुत ही अच्छी होती है और बहुत ही खूबसूरत लगती है।
तो दोस्तों, इस तरीके के doormat हम घर पे बनाते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और बहुत ही कम समय में हमारे बनकर तैयार हो जाते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें छोटी छोटी जो कतरन होती है वो हमारे काम में आ जाती है और बहुत ही मजबूती के साथ में इस तरीके के doormat बनते हैं और बहुत ही लाजवाब लगते हैं। और अगर हम इसको मार्केट से लेकर आते हैं तो ऐसे हमें doormat के डिज़ाइन मार्केट में नहीं मिलते हैं। उनका अलग ही लुक होता है और वो लंबे टाइम तक नहीं चलते हैं और बहुत ही हल्के फुल्के होते हैं। तो और अगर हम इस तरीके के doormat घर पे बनाते हैं तो बहुत ही लंबे टाइम तक चलते हैं और इसको हम वॉशिंग मशीन में भी वॉश कर सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात तो ये है कि घर में वेस्ट पड़ी हुई जो कतरन होती हैं, जो पुराने सूट होते हैं, वो भी हमारे काम में आ जाते हैं और हमारे लिए इस तरीके के doormat, table mat, carpet सभी जो भी आप डिज़ाइन बनाना चाहते हो तो वो भी हमारे बनकर तैयार हो जाते हैं। अगर आप इस तरीके की बेडशीट बनाना चाहते हो तो आप बेडशीट भी इसकी तैयार कर सकते हो। बड़ी बड़ी कतरने काम में इस तरीके से सीलते हुए और सबको पहले आप सील लेना और फिर चोर्स के अंदर अगर आपके पास में जो अवेलेबल है, जैसे प्लास्टिक यूरिया का थैला अवेलेबल है तो वो आप जॉइंट करके सिल सकते हो। जैसे अपना जो बेड होता है उसके अकॉर्डिंग अगर कपड़े के ऊपर आप सिलना चाहते हो तो मोटे कपड़े के ऊपर जैसे बेडशीट हो गई है, पुरानी हो गई है, तो उसके ऊपर भी हम इस तरीके के डिज़ाइन बनाकर तैयार कर सकते हैं। पूरा हमने कंप्लीट कर लिया है। लास्ट के अंदर हम एक सर्कल का पीस लेंगे और वो हम इसके ऊपर जॉइंट करेंगे, क्योंकि आगे थोड़ा मोटा आ गया है तो हमारी ये पत्तियाँ हैं वो नहीं लगेगी। तो यहाँ पे हम सर्कल में पीस लेंगे, वो इसके ऊपर सिलेंगे। सिलने के बाद में हम इसको दिखाते हैं कि कितना ही खूबसूरत हमारा ये doormat बनकर तैयार हो जाता है दोस्तों। तो दोस्तों आज की ये नई वीडियो और ये नया हमारा doormat का डिज़ाइन आपको कैसे लगा, बहुत ही कलरफुल और कितना ही शानदार लग रहा है। तो आपको ये वीडियो कैसे लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताना और आप सभी फ्रेंड्स लोग मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं वो भी हमें ज़रूर बताना दोस्तों। फिर मिलते हैं नई एक वीडियो के साथ।